Bihar में अगले तीन घंटे में इन जिलों में बारिश के आसार जताए गए हैं। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले तीन घंटों में इन जिलों में झमाझम बारिश होगी। बता दें कि Bihar में मानसून की कमज़ोर होने से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। इससे बारिश में कमी देखने को मिल रही है। इससे गर्मी में बढ़ोतरी हो रही है। हालाँकि कुछ जिलों में हल्की बारिश हो रही है। रविवार को दो से तीन जिलों में सुबह नौ से दस बजे तक बारिश की संभावना है, यानी कि आज नौ बजे से लेकर दस बजे तक बारिश की संभावना है। Bihar में मानसून कमज़ोर होने से बारिश में कमी देखने को मिली थी। ऐसे में आपको बता दें कि 10 बजे तक मात्र दो से तीन जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। इन जिलों में अगले तीन घंटे में हल्के से मध्यम दर्ज की बारिश में गर्जन और वज्रपात के आसार हैं। इस जिले में पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी और मधुमरी मधुबनी शामिल है। उक्त तीनों जिलों में येलो Alert जारी किया गया है। येलो Alert का मतलब है वेट एंड वॉच, यानी मौसम खतरनाक नहीं है लेकिन अपडेट रहने की सलाह दी जाती है। अगर मौसम ज़्यादा खराब होने की संभावना रहे तो घर से नहीं निकलना चाहिए। इसके अलावा मौसम विभाग की ओर से ऑरेंज और रेड Alert भी जारी किया जाता है। ऑरेंज का अर्थ है मौसम सामान्य से ज़्यादा खराब होने वाला है। रेड का अर्थ है कि मौसम ज़्यादा खतरनाक है। ऐसे में बता दें कि पिछले चार से पाँच दिनों से मौसम में बदलाव हो रहे हैं। मानसून के कमज़ोर होने से बारिश कम हो रही है। इससे गर्मी में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। शनिवार को मौसम विभाग की रिपोर्ट देखें तो गोपालगंज सबसे अधिक गर्म रहा। यहाँ का अधिकतम तापमान उनचालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस रहा। गोपालगंज में पिछले एक सप्ताह में दो से पाँच डिग्री तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है। ऐसे में मौसम विभाग के अनुसार राज्य में बारिश की संभावना नहीं दिख रही, यानी गर्मी एक बार फिर सताने वाली है। शनिवार को जारी एक सप्ताह के पूर्वानुमान में कुछ जिलों में मात्र वज्रपात की संभावना है। आसमान में बादल छाए रहेंगे और लेकिन बारिश की उम्मीद कम है। हालाँकि केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा के अनुसार कुछ जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। तो ऐसे में आपको बता दें कि लगातार Bihar में दो दिनों से बारिश जो है वो थम चुकी है और ऐसे में आज मौसम विभाग केंद्र के अनुसार तीन जिलों में भारी बारिश और वज्रपात को लेकर संभावना जताई गई है, जो सुबह नौ से दस बजे तक इसका असर देखा जा सकता है। तीन जिलों में बता दें कि जिस तरह से मधुबनी और तमाम जगह कहीं ना कहीं पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी तीन जगह को मेन रूप से हाईलाइट किया गया है। ऐसे में येलो Alert जारी किया गया है। येलो Alert का मतलब होता है वेट एंड वॉच, यानी मौसम खतरनाक नहीं है लेकिन अपडेट रहने की सलाह दी जाती है। अगर मौसम ज़्यादा खराब होने की संभावना रहे तो घर से नहीं निकलना चाहिए। इसके अलावा मौसम विभाग की ओर से ऑरेंज और रेड Alert भी जारी किया जाता है। ऑरेंज का अर्थ है मौसम सामान्य से खरा ज़्यादा खराब होने वाला है। रेड का अर्थ है मौसम ज़्यादा खतरनाक है। तो ऐसे में आप लोग को भी सतर्क और सचेत रहने की ज़रूरत है, क्योंकि Bihar में पिछले कई दिनों से जब मानसून सक्रिय हुआ था तो कई लोगों की खास तौर पे किसानों की जान चली गई थी वज्रपात गिरने से। ऐसे में लोगों को सचेत रहने की ज़रूरत है और ऐसे में बता दें कि अभी तो फिलहाल येलो Alert जारी किया गया है तीन ज़िलों में, मधुबनी, पश्चिम चंपारण और सीतामढ़ी। तो ऐसे में आप लोग सचेत रहें, सतर्क रहें।